हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों तुलसी जी का पौधा हमारे garden में, हमारे घर में पाया जाने वाला सबसे खास पौधा होता है। और हिंदू धर्म में तुलसी जी का कितना महत्व है ये तो सभी जानते हैं। और तुलसी जी की हम केयर भी करते हैं बहुत सावधानी पूर्वक। लेकिन आजकल देखिए इतनी तेज़ ठंड पड़ रही है और कोहरा भी बहुत ज़बरदस्त पड़ रहा है और आगे भी अभी चांसेस ये है कि ठंडी बढ़ेगी। तो ऐसे मौसम में जबकि हवाएं इतनी सूखी चल रही हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि तुलसी जी को नम हवा पसंद है, यानी नमी पसंद है, लेकिन इस सूखी हवा में तुलसी जी की पत्तियां पीली होकर के गिरती जा रही हैं। तो आइए हम कुछ इसके केयर की बात करते हैं। तो जो केयर टिप्स मुझे मालूम है और जो मैं अपने पौधों में, तुलसी जी के पौधों में कर रहा हूँ, मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहला काम ये जो देखिए, ये जो लिक्विड मैं डाल रहा हूँ, ये एक्चुअल में हमारे घरों में जो सीजनल चीज़ें आती हैं, जैसे ये देखिए ये सिंघाड़े का पानी है। इस तरह के तमाम सीजन की जो लिक्विड आपके घर में जो निकल रही है ना, इसको आप तुलसी जी के पौधे में डालते रहिए। इससे क्या होगा कि तुलसी जी के पौधे को एक ताकत मिलेगी। आजकल तुलसी जी का पौधा थोड़ा कमज़ोर हो जाता है, तो इस तरह के लिक्विड जो घर में जो किचन से निकले हुए जो सब्जियों के छिलके, उनके लिक्विड बना करके आप तुलसी जी के में ज़रूर डालिए। सबसे पहले उनकी ताकत आपको बढ़ाना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपके तुलसी जी के पौधे में स्ट्रेंथ यानी ताकत बनी रहेगी तो मौसम की जो आ, मौसम में जो बदलाव हो रहे हैं उनको सहन करने की उनमें क्षमता बरकरार रहेगी। तो घर में जैसे लौकी का पानी है, चावल का पानी है, दाल का पानी है, इस तरह के जो भी लिक्विड आपके घर में निकलते हों आप उसको तुलसी जी के पौधे में डालते रहिए। इसके साथ ही साथ दोस्तों ये देखिए, ये इस तरह से पत्तियां पीली होकर के गिर रही हैं, जरा सा टच करने पर ही पत्तियां जो है गिर पड़ती हैं। ये देखिए इस तरह से पत्तियां बहुत ज़्यादा संख्या में गिर रही हैं। तो पहला काम, जो भी पत्तियां गिरे उनको संभाल करके रख लीजिए, उनका यूज करिए, चाय वगैरह में डालिए। और दोस्तों ये देखिए, ये सबसे महत्वपूर्ण जो बात है मैं आपको बताना चाहता हूँ तुलसी जी की केयर के बारे में। तो आप ये जो केमिकल, ये एक केमिकल है, यानी इसको, इसका नाम है दोस्तों पोटाश, यानी ये पोटाश, हालांकि तुलसी जी के पौधे में केमिकल का यूज़ मैं कम कम से कम करता हूँ और भी पौधों में बहुत कम करता हूँ, लेकिन अभी देखिए ये जो कोहरे का वातावरण है ना, वो पौधों के लिए उनकी जो कोशिकाएं हैं, यानी जो उनके नसें होती हैं, उनको जो है बहुत नुकसान पहुंचाता है। ठंड ठंड में ये कोशिकाएं फट जाती हैं। तो अगर आप ये थोड़ा सा पोटास, एक चुटकी भर पोटास जो है तुलसी जी के पौधे में डाल देते हैं तो तुलसी जी में कोहरे और तेज ठंड यानी temperature जो डाउन हो रहा है उसको सहन करने की क्षमता अच्छी तरह से आ जाएगी। आप कहीं भी सर्च करके देख सकते हैं, ये पोटास जो है पौधों को इस चीज़ में सक्षम बनाता है कि वो इस तेज़ ठंड से अपने को मतलब बचा करके रखें अगर उनमें पोटेशियम की मात्रा बराबर है। तो पोटेशियम की मात्रा को भर, बराबर करने के लिए यानी पर्याप्त मात्रा में पोटेशियम रहे तो ज़्यादा नहीं, बस एक चुटकी भर पोटेशियम जो है आप जैसा कि आपने अभी देखा है अपने पौधे में डाल दें। और दोस्तों ये ध्यान रखें कि कभी भी पौधे में ओवर वाटरिंग न करें। तुलसी जी के पौधे में अभी एक तो ठंडी पड़ ही रही है और बहुत ज़्यादा वाटरिंग करने पे क्या होगा ना कि धूप बहुत कम हो रही है तो जड़ें सूखने जो है गलने का डर रहता है। और ये देखिए, ये जो नीम की पत्ती है ना, तो इस नीम की पत्ती को आप उबाल करके और ठंडा करके इसका लिक्विड इस पौधे में डालें। दोस्तों ये इस तेज़ ठंड के मौसम में तुलसी जी को बचाएगा। और ये देखिए, ये जड़ पर आप क्या करें कि कुछ सूखा भूसा डाल दें। इससे क्या होगा कि तो पौधे को ताकत मिलेगी, दूसरे जो है जड़ों में ठंडी कम से कम लगेगी। दोस्तों तुलसी जी के जड़ में भी ठंड काफ़ी जो है इस तेज़ ठंड के मौसम में, क्योंकि मिट्टी में नमी रहती है, तो आप जो है थोड़ा सा भूसा जो है वो गमले में डाल दें, बिछा दें और बाद में चाहें तो इसको निकाल दें और न निकालना चाहे तो अगर पड़ा रहने देते हैं तो वो खाद में बदल जाएगा और पौधे को लाभ ही पहुंचाएगा। तो इस तरह से केयर टिप्स करने पर आपकी तुलसी जी पौधा, जैसा आप देख रहे हैं कि मैंने अपने सभी तुलसी जी के गमले में ये भूसा डाल करके रखा है। ये पौधे को, क्योंकि भूसे में जो है गर्मी रहती है और इसमें इसमें तमाम ऐसे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जो कि पौधों को स्ट्रेंथ प्रदान करेंगे। तो आप इस भूसे का यूज करके दो, देखें दोस्तों, ये बहुत ही काम करता है और इस तेज़ ठंड के महीने में तुलसी जी को तेज़ ठंड बचा <clears throat> बचाएगा। और इसके बाद आप ये भी ध्यान रखें कि पौधे को कभी भी शेडिंग एरिया में इस ठंड के महीने में न रखें, इनमें भरपूर धूप मिलनी चाहिए। वैसे भी आजकल धूप काफ़ी कम हो रही है, तो कोशिश आप ये करें कि जब भी धूप निकले तो तुलसी जी को धूप में आप रखें। और मिट्टी अगर पूरी तरह से सूख गई हो तो रात में हल्की वाटरिंग ज़रूर करें। यानी मिट्टी को आपको सूखने भी नहीं देना है, क्योंकि अगर सूख जाएगा तो बाहर जो तेज़ ठंड है उससे इस पौधे को काफ़ी नुकसान पहुंच सकता है और इसकी तुलसी जी की कोशिकाएं, जो डालियों की कोशिकाएं होती हैं, वो फट सकती हैं और पौधा डेड हो सकता है। तो बस आपको इस तेज़ ठंड के महीने में यही काम करना है कि पौधे को इस तेज़ ठंड से बचाना है और अगर कभी पाला पड़ने की शिकायत हो तो आप शेडिंग एरिया में भी रख सकते हैं रात के समय। और दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि घर में जो भी इस तरह के निकले लिक्विड आपकी निकले किचन से, जैसे ये देखिए, ये उबाले हुए आलू का जो पानी होता है उसको मैंने अपने पौधे में डाला है। तो इन सब का रिज़ल्ट आप देख रहे हैं। अभी इतनी तेज़ ठंड के महीने में भी ये मेरी तुलसी जी का जो पौधा है कितना हरा भरा है। तो दोस्तों, जो केयर टिप्स मैंने आपको बताया, आशा करता हूँ कि वो आपको पसंद आया होगा। और दोस्तों, अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आपको कोई ऐसा बात पसंद हो जो क्या तुलसी जी के पौधे को फ़ायदा आप, आपकी दृष्टि में पहुंचाए, तो आप वीडियो को लाइक करें और इसको शेयर करें। और अगर आप मेरे भी चैनल पर नए हो तो उसे subscribe भी कर लें। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए happy gardening, thanks for watching.